हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Poco M3 में और Infinix Note 7 में और देखते हैं दोनों में से बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जो है डिस्प्ले से, पोको की है six point fifty three inch की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल तीन सौ चालीस पिक्सल और इसमें I P S S display का यूज़ किया गया है। और इन्फिनिक्स की जो डिस्प्ले है वो है सिक्स पॉइंट नाइन्टी फाइव इंच की, रेजोल्यूशन है सात सौ बीस मल्टीपल सोलह सौ चालीस पिक्सल और इसमें I P S S display का यूज़ किया गया है और इसमें आपको पंच डिस्प्ले भी मिल जाती है। और बात की जाए फिर प्रोसेसर की, पोको का है स्नैपड्रैगन का छः सौ पैंसठ का, सी पी यू है two point zero gigahertz octa core का और इसमें इलेवन एनोमीटर्स का फिनफेट और इसका जी पी यू है छः सौ दस का और इन्फिनिक्स का जो प्रोसेसर और मीडियाटेक का है जी सत्तर का, सी पी यू है two point zero gigahertz octa core का और इसमें ट्वेल्व एनोमीटर्स का फिनफेट और इसका जी पी यू है जी बावन है एम सी टू का। और बात की जाए बैक कैमरे की, पोको का है triple forty eight plus two plus two megapixel का और इन्फिनिक्स का है क्वाड में forty eight plus two plus two plus एक तक और लो लाइट सेंसर। और बात की जाए फ्रंट कैमरे की, पोको का है एट मेगापिक्सल का और इन्फिनिक्स का है सोलह का और फ्रंट कैमरे के मामले में इन्फिनिक्स आगे है। और बात की जाए बैटरी की, तो पोको में दी गई है छः हज़ार एम एच की और इन्फिनिक्स में दी गई है पाँच हज़ार एम एच की और दोनों बैटरी नॉन है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। और बात की जाए चार्जर की, दोनों में सेम अठारह वाट का फास्ट चार्जर है, पोको में टाइप्स का सपोर्ट है, इन्फिनिक्स में है माइक्रो एस का सपोर्ट। और बात की जाए फिर रैम की, सॉरी सिम की, की तो आप दोनों फ़ोन में दो सिम और सत एस कार्ड डाल सकते हो और दोनों की वारंटी सेम एक साल की। और बात की जाए फिर ऑपरेटिंग सिस्टम की, दोनों का सेम एंड्रॉइड टेन और दोनों ही फ़ोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर साइड में दिया गया है और फेस लुक भी आपको दोनों फ़ोन में मिल जाता है। और बात की जाए रैम की, पोको में छः जी बी की, इन्फिनिक्स में चार जी बी की। बात की जाए मेमोरी की, पोको में है चौंसठ एक सौ अट्ठाईस जी बी की और इन्फिनिक्स में है चौंसठ जी बी की। और बात की जाए कंक्लूजन की, पोको में आपको full H D plus display दी गई है, बड़ी सी बैटरी है, स्नैपड्रैगन छः सौ पैंसठ का प्रोसेसर मिल जाता है और इन्फिनिक्स में आपको six point ninety five inch की डिस्प्ले है और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। और बात की जाए प्राइस की, पोको का स्टार्टिंग है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, इन्फिनिक्स का स्टार्टिंग है ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद बॉक्स में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।